Good morning everyone, my name is Ramzan Virani from IQRA High School. आज हम पढ़ने वाले chapter number two component of food. तो आज का लेक्चर चालू करते हैं। चैप्टर नंबर वन में हमने पढ़ा था कि फूड के सोर्सेज क्या है, फूड के इंग्रेडिएंट्स क्या है, एक्सेट्रा। ये सारी चीज़ों के बारे में हमने स्टडी किया था चैप्टर नंबर वन में। तो चैप्टर नंबर टू में स्टडी करने वाले, हम पढ़ाई करने वाले कंपोनेंट्स ऑफ फूड के बारे में। आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। In chapter number one we made list of the food items that we eat. We also identify food items eaten in different parts of India and mark this on its map. तो चैप्टर वन में हमने पढ़ा था अलग-अलग तरह के फूड आइटम्स, आइटम्स के बारे में। A meal could consist of chapati, dal and brinjal curry. तो मील मतलब क्या होता है, खाना होता है, दोपहर का खाना जैसे रात का खाना, तो वो अलग-अलग चीज़ों से बन सकता है, जैसे चपाती से, दाल से और ब्रिंजल करी से। दूसरा meal, another meal may be rice, sambar and vegetable preparation of ladies finger. तो दूसरा मील भिंडी का साग हो गया, सांभार हो गया और राइस हो गया। तो ये भी एक मील है, आप ये चीज़ों को खा सकते हो एक साथ में। Yet another meal could be appam, fish curry and vegetables. Activity 1. Our meals usually have at least one item made of some kind of grain. Another item could be dal or a dish of meat and vegetable. It may be also included item like curd, buttermilk, pickles. Pickles का मतलब होता है अचार होता है। तो हमारा आइटम यूजुअली यहाँ पे दिया, हमारा आइटम बनता है, जो पहली चीज़ है हमारे खाने को, अ, पहली चीज़ है मील के अंदर वो रहती है ग्रेन रहती है, और दूसरी चीज़ रहती है कि मीट का या फिर वेजिटेबल का साग रहता है। ग्रेन की कोई चीज़ रहती है जैसे कि चपाती रहता है, और दूसरा आइटम क्या रहता है, वेजिटेबल रहता है, भिंडी का साग हो गया, गोभी का साग हो गया, या फिर मीट हो गया, या फिर फिश हो गया, और उसके साथ में बटर रहता है, मिल्क रहता है, या फिर अचार रहता है, कई बार ऑनियन रहता है। तो ये चीज़ें, ये चीज़ों का राइट, ये, ये चीज़ों को हम खाते हैं। Some examples of meals from different region are given in table 2.1. Select food items you depicted on the chapter, uh, on the map in chapter 1. Add some more meals to the list and enter this in table 2.1. Sometimes we may not really have all this variety in our meals if we are traveling. तो जब हम ट्रैवल करते हैं तो हम, हमारे पास ये मील नहीं होता है, हम इस तरह का खाना नहीं खाते।
We may eat whatever is available on the way. तो हम जो भी रास्ते में मिलता है वो हम खा लेते हैं। It may not be possible for some of us to eat such a variety of food, variety of items most of the time. There must be some reason through why meals usually consist of such a distribution. Do you think that our body needs different kind of food for some special purpose? तो क्या आप सोचते हो इस बारे में कि हमारे बॉडी को अलग-अलग तरह के फूड आइटम, आइटम्स की ज़रूरत है, अलग-अलग बॉडी के लिए, बॉडी के काम के लिए? तो हाँ, ये सही है, हमारे बॉडी को अलग-अलग फूड आइटम्स की ज़रूरत है अलग-अलग काम के लिए। किस तरह से कह सकते हैं? अभी फ्रूट्स, फ्रूट्स में क्या होता है? विटामिन्स होता है। वेजिटेबल्स में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट। वेजिटेबल्स में क्या होता है? अलग-अलग तरह के मिनरल्स होते हैं। बाद में चपाती रोटी के अंदर क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। तो इस तरह से देखा जाए तो अलग-अलग तरह के फूड आइटम्स में अलग-अलग तरह की चीज़ें प्रेजेंट होती है जो कि हमारे बॉडी को ज़रूरत है। What do different foods item contain? तो यहाँ से हम कल पढ़ाई करेंगे, आज हमने इंट्रोडक्शन देखा है तो 2.1 हम कल कवर करने वाले हैं, तो इसका पार्ट 2 में हम कवर करेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज हमने क्या पढ़ा एक बार रिकैप कर देते हैं, समरी, समरी दे देता हूँ आपको आज हमने क्या पढ़ाई किया है। तो पहले हमने देखा कि हमारे फूड आइटम, हमारे मील के अंदर अलग-अलग तरह की आइटम्स रहती है, राइट। हमारे मील में अलग-अलग तरह के फूड रहते हैं जो कि हम खाते हैं, जैसे दाल, ब्रिंजल, करी, चपाती, ये सारी चीज़ें। जो पहली आइटम रहती है वो यूजुअली ग्रीन से बनी होती है, दूसरी आइटम रहती है वो वेजिटेबल से बनी होती है, और तीसरे आइटम बटर रहता है, मिल्क रहता है, पिकल्स, ये सारी चीज़ें रहती है। और बाद में हमने देखा कि हमारे बॉडी को अलग-अलग, अ, फूड की ज़रूरत है काम के लिए। यूजुअली हमारा मील यही रहता है, पर ट्रैवलिंग के टाइम पे हमारा मील अलग हो जाता है, हमें जो मिलता है हम वो खा लेते हैं बाहर से। ओके, इसके पार्ट 2 में हम डिस्कस करेंगे what do different foods item contain.